हमारे साथ में इस समय samajwadi party के एमएलसी और राष्ट्रीय महासचिव Swami Prasad Maurya हैं। अ, सर, एक चीज़ जानना चाहेंगे, लगातार जिस तरह से विरोध रहा, अभी आप वाराणसी भी गए, वहाँ भी कुछ लोगों ने आप पर स्याही फेंकने की भी कोशिश की थी।
अब पहली बात तो जो लोग आज इस देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों को अपमानित करना अपना धर्म समझते हैं, वो बौखलाए हुए हैं, इस परंपरा को आगे भी ले जाना चाहते हैं। मैं तो केवल इतना ही कहा, आप रामचरितमानस कौन, कौन पढ़ने से आपको रोक रहा है, आप पढ़िए। और रामचरितमानस की कुछ चौपाइयां हैं जो इस देश की महिलाओं को नीच से नीच प्रताड़ित करने की बात करती हैं, तमाम जातियों को जाति सूचक नाम से संबोधित करते हुए उनको नीच और अधम कहते हैं। पूरे शूद्र समाज को, जिसमें आज पूरा दलित, आदिवासी, पिछड़ा सब आते हैं, इनको अपमानित करने की बात करते हैं। तो हमने इन टिप्पणियों को बाहर किया है, करने की मांग की है। और भारतीय संविधान अनुच्छेद 15 भी यही कहता है कि वर्ण, जाति, धर्म, लिंग और जन्मस्थान के आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता।
अच्छा, आप ही की पार्टी के विधायक हैं राकेश प्रताप सिंह, उन्होंने एक सार्वजनिक मंच से कहा है कि जो लोग रामचरितमानस का अपमान करते हैं, भगवान राम का अपमान करते हैं, वो ना तो समाजवादी हैं ना सनातनी हैं, विक्षिप्त हो सकते हैं। उन्होंने कहा मैं धर्म के साथ रहूंगा भले विधायकी जाए।
उन्होंने सही कहा है, क्योंकि राम और रामचरितमानस का तो हमने विरोध किया ही नहीं। तो मैंने तो मांग किया है कि रामचरितमानस की कुछ चौपाइयों के वो हिस्से जिससे देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों का अपमान होता है, उसे संशोधित किया जाए या प्रतिबंधित किया जाए। तो इसको राम और रामचरितमानस से क्यों जोड़ लिया? राम तो खुद सबरी के बैर खाए थे, जंगली जातियों को साथ लेकर के लड़ाइयां लड़ी थी, तो राम का आदर्श तो कुछ और था। तुलसी जी ने अपने रामायण में कुछ और लिख दिया, राम के चरित्र के विपरीत लिख दिया। तो वह जहां राम सबको सम्मान देते थे, वहीं पर तुलसीदास जी अपमान की बात कर रहे हैं। तो राम और तुलसीदास जी के चरित्र में और लिखने पढ़ने में दोनों में बहुत अंतर है।
अच्छा, एक चीज़, लखनऊ का नाम बदलने की बात बहुत दिनों से चल रही है, लक्ष्मण नगरी करने की बात आ रही है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी लखनऊ में थी, उन्होंने भी अब तो मंच से एक बात कही, उन्होंने कहा कि बहुत समय तक लखनऊ को लखनपुर के नाम से जाना जाता रहा, राष्ट्रपति हैं देश की।
लखनपुर यहाँ राजा लाखन पासी थे, लखनऊ राजा लाखन पासी की राजधानी थी, उन्हीं के नाम पर ये लखनपुर भी था, बाद में लखनौती हुआ और आज लखनऊ है।
लेकिन उन्होंने कहा है कि भगवान राम के भाई लक्ष्मण के नाम से उन्होंने जोड़ा ये।
ये राजा लाखन पासी की धरती है, राजा लाखन पासी यहाँ के राजा थे। लखनऊ नाम तो वैसे ही पूरे दुनिया में चर्चित है, बदलने की कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ तक कि पूर्व प्रधानमंत्री माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की ये कॉन्स्टिट्यूंसी रही है और वो यहाँ अपने कई संबोधनों में, भाषणों में कहा करते थे, लखनऊ गंगा जमुनी तहजीब का केंद्र है।
अच्छा, एक चीज़ जानना चाहेंगे कि मौलाना अरशद मदनी जो है, उन्होंने फिर कहा है कि अल्लाह और ओम एक है, इसे लेकर एक नया विवाद शुरू हो गया।
अब इसका उत्तर तो आप मोदी जी से लेंगे तो ज़्यादा अच्छा बता देंगे।
अच्छा, एक आखिरी सवाल लेंगे कि सरकार जो आप लोग जातीय जनगणना की बात कर रहे हैं लगातार, सरकार जो विमुक्त जातियां हैं जिसमें भर, केवट, मल्ला, ये सब आते हैं, आप जानते हैं, उनका सर्वे कराने की तैयारी करेगी, सर्वे कराएं, उनके लिए कुछ योजनाएं लाके मुख्य धारा से जोड़ें।
हम कह रहे हैं सर्वे सबका क्यों नहीं कराते? जाति जाति आधारित जनगणना करा लेने सबका हो जाएगा, एक का दो का क्यों नहीं, एक का दो का क्यों, सबका कराएं भाई। पिछड़ी जातियों की जाति जनगणना के साथ साथ सभी का जाति जनगणना करा लें, कौन विरोध कर रहा है? इसलिए आज भाजपा सरकार जब से आई है, वोट लेने के लिए आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों को तो हिंदू कहती है, सत्ता में आने के बाद इनके आरक्षण का खात्मा कर देती है, इनका हक मार जाती है, इनके आरक्षित जगहों पर अपने चहेतों को बैठा देती है। तो स्वाभाविक रूप से आज अगर इनकी नीयत साफ होती तो अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और पिछड़ों के आरक्षण पर डकैती नहीं पड़ती।
तो ये थे हमारे साथ में सपा एमएलसी Swami Prasad Maurya. कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।